हेलो फ्रेंट्स, स्टुईंट्स नमस्कार, गूड मॉर्णिंग, आज आपके लिए लेकर आए हैं, TENS, TENS, यानि काल यासमय, TENS के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे TENS क्या होते हैं, काल क्या होते हैं, और इनका क्या मतलब होता है, TENS के कितने भाग होते हैं, किदे प्रकार होते हैं कि भ्हेद कि यहते हैं यह सारilim नौलज बेसिक जानकारी ले कर कि हम इस वीडियो में आप की लिए हाजिर हुआ हैं तो आप यह तो जानते हूं कि TENS का मतलब होता है काल या समय TENS तीन प्रकार के होते हैं जैसे नमबर एक Present TENS नमबर दू पास्ट टेंस नमबर तीन प्यूचर टेंस तो यह हुए टेंस तीन हिंदी में इनको कहते हैं वर्तमान काल भूत काल और बहुष्षकाल यह हुए तीन टेंस अंग्रेजी में प्रजेंट टेंस पास्ट टेंस फ्यूचर टेंस हिंदी में बर्तमान काल बहुत काल और भविष्षकाल अभी आप देखते हैं इनके कितने वहност हैं याई च्टेक्चर योगारे आगे आगे आप जान लिपनकता हैं इनके प्रकार हम आपको एक वह चार्ट एक चोटी सी जार्ट बना करके आपको समझाते हैं माल दीजिए टेंस जो है एक पिता है इसके तीन लड़कें है प्रेजेंट पास्ट और फ्यूचर इसके तीन लड़कें अब प्रतेख लड़के के चार चार लड़के हैं मतलब टेंस एक पिता है उसके टीन लड़के प्रीजेंट पास्ट और फ्यूचर आव हों इन प्रतेख प्रिजेंट प्यूचर तीन लड़कें गताँ तो फिटर तीन लड़के जोंकोंतें लड़के के छार च़姐 कन रर्थ के हैं को सिंद्र मारिक को इन डेफनेट Continuous No. 3 Perfect No. 4 Perfect Continuous यह होता है हिंदी में अनिश्चित काल मतलब इसमें अनिश्चित काल में इसमें कार का होना कब से शुरू हुआ है कब तक होता रहा है कुछ पता नहीं लेकिन कार अभी चल रहा है चलता है कार होता है इसमें यह होता है कार जारी होना कार जारी होने का बोद कराता है जो अभी कार को शुरू हुआ है समय तो नहीं दिया है लेकिन कार अभी चल रहा है कार पूरा नहीं हुआ है कि प्रफेक्ट कार पूरा हो चुका है मैं Ah ऐसमें अब जानेंगे इसको पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि पर्फेक्ट जो है ये कार को पूरा हो चुका है इस बात को दरसाता है अब है पर्फेक्ट कांट्यू एस्टेंस यह कार का समय मतलब कार कब शुरू हुआ है उसको दरसाता है प्लस अब भी कार जारी है को दरसाता है मतलब पर्फेक्ट कांट्यू एस्टेंस में कार का समय दिया होता है और यह बता रहा होता कि कार अभी जारी है कार समय बता दिया है कि कब से शुरू हुआ है और कार अभी जारी है और कार आगे होता साथ तो यह थे चाल लड़के अब जैसे आपको चार भागों बाठना है 4 तीनों के 4 wz तो आपको यहाँ से आप मैय्ट का लीजिए प्रजैंट लीजिए पले प्रजैंट inडेफिन इटेंस थैंट ऑफ्जैंट प्रजेंट कांट्यूंस टेंज प्रजेंट परफेक्ट टेंज और प्रजेंट परफेक्ट कांट्यूंस टेंज आप दिखें दूसरा पास्ट है सेम वहीर आएगा पास्ट इंडेफिंट टेंज पास्ट पर कांट्यूंस टेंज पास्ट परफेक्ट टेंज और पास्ट पर perfect Cantu instance तो आप समझ गए कि टेंव सुमाने काल है समय तेंज के तीन भाग तीन लड़के प्रजेंट परफेक्ट प्रत्य के वहीर चारो भाग प्रजेंटिट इनडेफानous तसस्यफिय से प्रफेक्टेंस प्रफेक्ट तो ये संटी तो और चार बारा और तेक के चार चार लड़के हैं तो यह हुए जाके चार प्लस चार प्लस चार बराबर बारा यह हुए जाके बारा बार टेंस के अब आपने समझे के बारा भाग हुए जाके टेंस के पूरे बारा बाग हो गए तो इन बारा भागों के बारे में बिस्तार से हम जानने के लिए नेक्स्ट वीडियो में विस्तार से इसको बताएंगे आसा है यह वीडियो आपके लिए बहुत ही कारगर साबित हुआगा इस वीडियो में आपने जाना कि टेंस क्या होते हैं का कॉंसेप्ट क्या एक टेंस कितने प्रकार होते हैं और कितने भाग होते हैं अब शुरू से प्रजेंटेंस से लेकर के फूचर टेंस तक का डेटेल या विबरन हम अगले वीडियो में देने वाले हैं तो बने रहे हैं मायर साथ अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज माय चैनल को लाइक सब्सक्राइब स्क्राइब कर दें और घंटी वाल